सूफी संथ ख्वाजा मुहणुद्दीन हसन्चिष्टि के दरगा दिवान वे सज्जादा नशीन जैनूल आविदीन ने लगवाई वैक्सीन, दर्म गुरुओं और प्रभुद लोगों से वैक्सीन के परती फैली भ्रांतियों को दूर कर सभी देशवासियों से वैक्सीन लगवाने की की अपील महान सूफी संथ हजरत ख्वाजा मुहिन दिन हसन्चिष्टि के वर्तमान सज्जादा नशीन वदरगा दिवान से जैनूल आविदीन अली खान ने कोरोना से बचाव के लिए वैक्सीन लगवाने के साथ सबी देशवासियों से वैक्सीन जरूर अगना है कुछ लोगों द्वारा वैक्सीन को लेकर फैलाई जा रही भ्रहंतियों पर ध्यान ना देकर लोगों को जाधा से ज्याधा वैक्सीनेशन कराने पर जोड़ देना चाहिए दरगा दिवान ने धर्म गुरूं और जागरुक लोगों से अपील कि है कि में चार कतिष्ठान आपकी अपनी मोबाईल की दुकान जहां आपको मिलेंगे हर ब्रैंड के लेटेस्ट मोबाईल और असेसरीज वो भी सबसे कम और किफायती दरूपर वोहन वोच एन मोबाईल कजरी रोड नसीराबाद रोड वैशाली नगर और स्टेशन रोड अजमेर ताकि जो भी आने वाला अंदर आ रहा है एंट्री ले रहा है अपने आस्ता के लिए वह जा रहा है तो उससे वह वह से के वारे में पूछे अगर उसने रेक्सिंडेशन नि लगव澊 है तो महीं गेट के ओपर जो है उसको वेक्सिनेट करके अंदर उसकी एंट्री दें नो एंट्री राइस्थान सरकार ने एक संदेज भी जारी करा था कि अब 72 गंटे पेले अपनी जाच करा के ही कहीं जाएं तो यहां पर जादा भीड़ रहती उसके बारे में आपके गहेंगे लेकिन लोग आस्ता के अंदे इतने होते हैं कि वह इतने महीने के बार में जब दर्गा खुलेगी तो वह जूप दर्जूप जो है मेले की शकल के सब्सक्राइब करने की कोशिश करेंगी आपका यह कहना है कि जो भी धारी में किस्तों लोपर आएगा तो वेक्सिनेशन करा के अंदर आ सकता है बिल्कुल लगा देस्ट लगा दे महां पर गेट के उपर एंट्री पॉइंट के उपर ताकि जिसको भी एंट्री देनी है व युवाओं कर तो यह है कि जितनी जाद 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 के अंदर वो खुद अपने आपको सेफ़गाट कर सकते हैं वो करें और दूसरों को इसके लिए प्रेलिद करें भारत वर्ष कहना जो यह नुक्सान कर रही है कि छोटे जोटे बच्चों को बूरों को औरतों को यह अपने चपेट में लेकर के उनकी जिन्दगी से कहला जा रहा है इसके लिए भारत सरकार ने जो वैक्सिनेशन का प्रोगाम चालू किया है यह काबिल तारीव है लहादा हमें इस वैक्सिनेशन प्रोगाम को कामियाब बना करके इस वबा को हिंदुस्तान से बाहर निक प्रोगाम को फवादत करनी है इस बताइए क्यों भातिया फिलाई जा रही कि लगवाना चाहिए वेक्षिनेशन लेकर के मुख्तलिट लोगों ने जो देश्वासियों के दिलों में तरह तरह की ब्रहंतियां पैदा कर दी हैं वह गलत हैं लहाजा इस वैक्सिनेशन के प् ज़्यादा अपनाएं अपनी और अपने देश्वासियों की जान और माल की हिफादत करें इसे और दूसरी चीज़ जो सबसे बड़ी और एहम है वो यह कि जान है तो जान है वरना यह सब चीज़ें जो हैं विकार हैं हुकूमत वक्त ने काफी देर सही सही लेकिन इस वैक प्रिक के लिए बिल्कुल फ्रियों पॉस्ट रखा है और यह बहुत बड़ी अपॉर्चुनटी है लोगों के लिए इसलिए गली महलों में जो लोग समझदार तपका है जो प्रालिखा तपका है वह अपने अजीज़ों अकारिब अपने दोस्तों अबाब और जो मुताल लगवानी थी क्या वज़े लगवानी चाहिए कि इसके अलावा आपके बास में चारा ख्या है जिब तक आप लेक्सिनेशन लगाओं आपकी हेल्थ जो है वह कमजोर पड़ेगी और जो वबा है वह आपकी हेल्थ के ओपर जो है अब होने कोशिश करेगी और तमाम कर दी है कि जो काम इस वक्त अवाम के लिए जरूरी है वो इस तरह से इंजाम दें कि राइस्तानी नहीं पूरे हिंदुस्तान के अंदर मुक्तलिफ दर्गाओं के ओपर जाकर के ये प्रोग्राम महां पर कामियावी की तरह इसको लाएं और जो अवेलनेस जो गलत चाहमी हैं, खास दोर से इंटिरियर के नर याने गाओंगों के नर जो लोग है, वो बिचारे इननोसेंट हैं, उनको मालूम नहीं कि इस से क्या फाइदा होने वाला है, क्या नुशान होने वाला है, आगर हम नहीं लगाएंग tsunami का लेजा बैसाना है बजाएines पूर अगर हम वेज वेक्सिनेशन खुद लगवाई है और अपने जो हमारी सुसाइटी बनी लिए सूपी सज्जादरशीन कॉंसिल आफ इंडिया उसके बैनर दले जहां जहां मुम्किन हो सकता है इंटियर करने जाने का वह अलग अलग ग्रूप होंगे जाकर कि इस वेक्सिनेशन के प्रवाम क कमी आविकितर मारी कर दो